तुर्की और सीरिया में भूकंप से खतरनाक तबाही मची हुई है। दोनों ही देशों में मौत के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। अब तक अट्ठाईस हज़ार एक सौ बानवे लोगों की मौत हो चुकी है और घायलों की संख्या अठहत्तर हज़ार के पार हो गई है। इस बीच यूएन की मदद भेजने वाले चीफ मार्टिन ने कहा कि भूकंप से हुई मौतों का आंकड़ा दोगुना हो सकता है। जैसे जैसे मलबा हटेगा, शव बरामद होंगे। रेस्क्यू ऑपरेशन फाइनल स्टेज में है।